दोस्तों, रूपाली गांगुली और गौरव खन्ना स्टारर Anupama में आए दिन ऐसे ऐसे मोड़ देखने को मिल रहे हैं, जिसने फैंस को भी हैरान कर दिया है। शो में जल्दी जहां छोटी अनु की वापसी होने वाली है तो वहीं Kavya की मॉडलिंग Vanraj और बाकी नाक में दम करने वाली है। जी हाँ, हाल ही में सेट से कुछ तस्वीरें वायरल हुई, जिसमें छोटी अनु Anupama और Anuj के साथ नजर आई। छोटी की वापसी के साथ ही Anupama और Anuj की जिंदगी में भी नए मोड़ आएंगे। जी हाँ, आगे दिखाया जाएगा कि Anuj के मानने के बाद देविका और धीरज Anupama और Anuj को रोमांटिक डेट पर भेज देंगे, जहां दोनों साथ में न केवल हसीन पल बिताएंगे बल्कि एक दूसरे से अपने सारे गिले शिकवे भी दूर कर लेंगे। Kavya की मॉडलिंग Vanraj और बा के लिए सिरदर्द बन जाएगी। वह उसे रोकने की कोशिश करेंगे, लेकिन Kavya उसकी एक नहीं सुनेंगी। वहीं जब Kavya घर खर्च के लिए अपनी मेहनत की कमाई लाकर Vanraj को देगी तो वह उसके मुंह पर पैसे फेंक देगा। हालांकि Vanraj की इस हरकत से Kavya को कोई असर नहीं पड़ेगा। जी हाँ, शो में Vanraj और बा Kavya पर शक करेंगे, उनकी हरकतें यही नहीं खत्म होंगी। परेशान होकर Vanraj Kavya को नया बॉयफ्रेंड तक बनाने के लिए कह देगा। इस चीज से माना जा रहा है कि Kavya और Vanraj में दूरी बढ़ जाएगी। वहीं पारितोष अमीर बनने के लिए रियल एस्टेट का बिजनेस करता है। वह ऐसी जमीन का सौदा करने के लिए राजी हो जाता है जो सालों से विवादों में है। ऐसा करने से Vanraj उसे मना भी करता है, लेकिन वह उसकी एक नहीं सुनता। तोशु जमीन के सौदे के लिए किंजल के पैसे चुरा लेता है। इस चीज को लेकर अनुमान लगाया जा रहा है कि पारितोष जमीन के चक्कर में बुरा फंसेगा और उसे जेल भी जाना पड़ सकता है। वहीं बरखा और अंकुश के बीच दूरियां बढ़ती नजर आएंगी। दरअसल अंकुश का एक्स्ट्रा मैरिटल अफेयर है, लेकिन बरखा उसे तलाक देने के लिए राजी नहीं है। ये बात Anupama को भी पता चल जाएगी, जिससे उसकी जिंदगी में नया तूफान आएगा। Anupama में बरखा और अंकुश के बीच दूरियां बढ़ती जाती है। दरअसल अंकुश का एक्स्ट्रा मैरिटल अफेयर है, लेकिन बरखा उसे तलाक देने के लिए मना कर देती है। वेल दोस्तों, आपको कैसे लगे ये ट्विस्ट और टर्न्स, हमें comment कर कर जरूर बताएं। धन्यवाद।